राजत सुप्रीमो लालु प्रसाद यादव को भले ही राची हाई कोट से जमानत मिल गई है लेकिन उनके समर्थकों के लिए खट्टी और मीठी दोनों खबरे सामने आ रही है पिता को जमानत मिलने के बाद भी तिजिस्वी यादव उतना उत्साहित नजर नहीं आ रहे है उन्होंने अपने पिता लालु प्रसाद यादव की स्वास्त को लेकर चिंता व्यक्त की है तिजिस्वी ने कहा है कि भले ही पिता को कोट जमानत मिल गई हो लेकिन फिलाल वो पटना नहीं आएंगे दिल्ली एमस में ही उनका इलाज चलेगा कोरोना को लेकर राज़िपाल की अध्यक्षता में हुई सर्वदल गे बैठक में हिस्सा लेकर बाहर निकलने के बाद तिजिस्वी ने मीदिया कर्मियों से बात चीत के उन्हें कहा कि लालो जी ने सजा की आदियाविधी पूरी कर ली है नियाले ने उन्हें बेल दिया है और वे अभी एमस में भरती हैं और एमस में ही रहेंगे इलाज चल रहा है, उन्हें कहा है कि हम लोगों की चिंता उनके स्वास्त को लेकर है उनकी किड़नी में संक्रमन कापी ज्यादा है और सांस लेने में तकलीफ है उनका इलाज अभी AIMS में ही चलेगा तेजस्वी ने आगे कहा कि बिहार के लोगों में खुशी की लहर है अब उनके मसीहा बाहर आ रहे हैं लेकिन उन्होंने कहा है कि एम्स के डॉक्टरों से बातचीत लगता जारी है और डॉक्टरों को कहना है कि वो अभी उनको मोनीटर पर रखेंगे जब तक वो पूरी तरीके से स्वस्त नहीं हो जाते तब तक वो दिल्ली एम्स में ही रहेंगे हाला कि अब जाकर जिस तरीके से लालू प्रसाद यादव को बेल मिल गई है लेकिन जो परिवार है और जो सुफचिंतक है उनकी चिंताएं अभी भी बनी हुई है लालू याद जो होता है वह लालू जी ने पूरा किया है और इस तोर पे जो है उचन्याले ने लालू जी को प्रेंग कर दो पूरी खुशी की लहर पुरे देश भर में है देश की जरूरत जो देश में सभी लोगों को इंतजार था लालू जी की अबिया इसके लिए माने हाई कोट को हम धन्यवाद देना चाहिए और अभी फिलहाल लालू जी जो है एमस में भरती है विलाज चल रहा है और पेल मिली है इसकी खुशी है लेकिन हम लोगों की चिंता उनकी स्वास्त को स्वास्त को लेके भी है अभी आप सब लोग जान रहे हैं कि लालू जी गंबीड बिमारियों से जूज रहे हैं और हाट पेशेंट होने के अलावा उनके अभी किड्नी में इंफेक्शन काफी जादा है इसको देखते हुए अभी लालू जी का इलाज जो है गेम्स पे चल रहा है और गेम्स में ही चलेगा तो अभी पर जादा क्या कहना लेकिन झाल जी जादा क्या जादा लेक्शन काफी लादा जादा क्या है